हेलो दोस्तों, welcome to tilak academy. आज का जो पर्टिकुलर वीडियो है इसमें हम vacuum bomb की वर्किंग के बारे में बात करेंगे। पिछला वीडियो मैंने परमाणु बम की वर्किंग के बारे में बताया था और उसकी पूरी डिटेल आपको दी थी। अगर आपने वो नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रहा हूँ, वहाँ से देख सकते हैं। आप आई बटन से भी क्लिक करके देख सकते हैं। देखिए, पहले मैं आपको बता देता हूँ, vacuum bomb और न्यूक्लियर बम बिल्कुल अलग अलग है। जैसे vacuum bomb को हम बोल सकते हैं आप mother of all bomb, father of all bomb, इस तरह से आपने नाम सुने होंगे, लेकिन ये बिल्कुल परमाणु बम से अलग है। परमाणु बम जो होता है उसके अंदर अगर हम बात करें तो रेडियो एक्टिव एलिमेंट यानी कि रेडियो सक्रिय जो तत्व रहते हैं उनका यूज़ किया जाता है, जैसे कि प्लूटोनियम का प्रयोग किया जाता है या फिर यूरेनियम 235 का प्रयोग किया जाता है। लेकिन vacuum bomb क्या करता है, इसमें न तो प्लूटोनियम न ही यूरेनियम का प्रयोग किया जाता है, रेडियो एक्टिव एलिमेंट इसमें नहीं होता है। नॉर्मल इसमें फ्यूल यूज़ किया जाता है। वो क्या होता है, कैसे वर्किंग करता है, पूरी एक एक चीज़ मैं आपको समझाता हूँ। तो चलिए मैं थोड़ा सा इसके बारे में आपको बता देता हूँ। ये एक भारी भरकम बॉम्ब होता है जो कि रेडियो एक्टिव तत्वों को नहीं फैलाता, मतलब रेडिएशंस वगैरह इससे नहीं होती, लेकिन ब्लास्ट के टाइम पे बहुत बड़ा आप देखें तो हानि ये कर सकता है। तो अगर मैं बात करूँ तो सबसे पहले इतिहास की बात कर लेते हैं। vacuum bomb को सबसे पहले अमेरिका ने बनाया था और इसे इसने 2003 में परीक्षण किया था। 2002 में इसका काम शुरू हो गया था और 2003 में इसे परीक्षण किया गया था, इसका परीक्षण किया गया था। और अमेरिका इसका जो उपयोग है वो अलकायदा और अगर मैं बात करूँ वियतनाम के खिलाफ कर चुका है, ऐसा उसका कहना है। अगर बात करें तो इसका जो वेट होता है बहुत ज़्यादा भारी भरकम बॉम्ब है, नौ हज़ार सात सौ सत्तानवे किलो के लगभग इसका वेट होता है। और अगर बात करें तो 11 किलो टन ऑफ टीएनटी के बराबर का ये ब्लास्ट कर सकता है। अब ये किलो टन ऑफ टीएनटी क्या होता है? एक किलो टन मतलब कि 1000 टन, मतलब 1000 टन टीएनटी यानी कि होता है ट्राई नाइट्रोटोलुइन। ये एक विस्फोटक पदार्थ होता है। 1000 टन अगर ट्राई नाइट्रोटोलुइन को लिया जाए और उससे विस्फोट किया जाए तो जितना बड़ा धमाका होगा, उससे अगर आप इसका 11 का मल्टीपल करेंगे तो 11 किलो टन ऑफ टीएनटी का पावर आपको मिलेगा। ठीक है, तो ये धमाकों का जो पावर होता है वो टीएनटी में मेजर किया जाता है, ये आपको ध्यान रखना है। अगर मैं बात करूं तो ये जो अगर vacuum bomb कहीं पे फटा तो उसके आसपास कितना एरिया, तो ये बता रहे हैं कि MOAB जो होता है एक्चुअल में इसे मदर ऑफ ऑल बम कहा जाता है, लेकिन इसका जो नाम है आप यहाँ देख सकते हैं massive ordnance air blast bomb लिखा हुआ है। ठीक है, तो यहाँ पर आप देखेंगे कि ये जो है 150 से 300 मीटर का दायरा कवर करता है। दैट मीन्स अगर 150 से 300 मीटर की रेंज में कुछ भी चीज़ अगर इसके आ रही है तो उसको निस्तो नाबूद कर देगा। इसके अंदर आप देखें तो इसको दो तरीके से देखिए, vacuum bomb क्या है, एक बॉम्ब का टाइप है जिसको आप क्या कर सकते हैं, रॉकेट लॉन्चर से भी लॉन्च कर सकते हैं और आप आ, जो एयरक्राफ्ट्स होते हैं उनके थ्रू भी आप क्या कर सकते हैं, डंप कर सकते हैं। तो इसमें क्या रहता है कि ये इस तरह का एक स्ट्रक्चर रहता है, पीछे कुछ विंग्स रही है जो कि आपके क्या रही है, इसको कंट्रोल जब आप गिराते हैं तो उसके लिए कंट्रोलिंग के लिए लगाई जाती है, एकदम टारगेट को एग्जीक्यूट करने के लिए। चलिए अब बात करते हैं रशिया की। तो 2002 में जब अमेरिका ने vacuum bomb का निर्माण किया तो रशिया कहाँ पीछे रहने वाला था। रशिया ने बोला हम भी बना देते, और रशिया बोलता है कि हमारे पास बेटा अब तुमसे बड़ा बॉम्ब है जो कि है FOAB। इसका कोई ऑफिशियल नाम नहीं है, लेकिन इसे father of all bomb कहा जाता है। और ये जो अमेरिका का बम था उससे लगभग चार गुना ज्यादा शक्तिशाली है। अगर मैं बात करूं अमेरिका, अमेरिका के बम की तो 11 किलो टन ऑफ टीएनटी का पावर रखता था, जबकि ये 44 किलो टन ऑफ टीएनटी का पावर रखता है। तो देखिए, अगर अमेरिका ने कहा कि हमारा जो बॉम्ब है भैया वो 150 से 300 मीटर का दायरा कवर करता है, तो ये बोले नहीं, हमारा जो बॉम्ब है वो तुमसे डबल करता है, 600 मीटर का दायरा बोले कवर करता है। और अगर ये बात करें तो लगभग 7 टन तो इसमें विस्फोटक पदार्थ ही यूज किया गया था। इसके अंदर की साइड विस्फोटक पदार्थ जो है 7 टन के लगभग यूज किया गया है। इसके बाद में इसकी पावर जो है 44 किलो टन ऑफ टीएनटी के बराबर ही है, मैं आपको बता चुका हूँ। और इसका अगर डिस्ट्रक्शन यहाँ पे 300 मीटर लिखा हुआ है, लेकिन इसका जो इम्पैक्ट होता है पूरा 600 मीटर के एरिया में जो भी चीज आती है इसको ये तबाह कर देता है। अब देखिए जरा ध्यान से सुनिए, vacuum bomb को aerosol bomb, FAE यानी कि fuel air explosive, thermobaric bomb भी कहा जाता है। चार इसके नाम हो गए, vacuum bomb, aerosol bomb, thermobaric bomb और FAE यानी कि फ्यूल एयर एक्सप्लोसिव। एक्चुअल में होता है क्या, आप जरा इसकी वर्किंग की तरफ चलते हैं, इसकी डिटेल तो हमने देख ली। नेक्स्ट देखते हैं। तो अगर हम देखें तो वर्किंग देखो, सिंपल सी वर्किंग है। जैसे आपने बचपन में एक एक्सपेरिमेंट किया होगा ना कि यार ऑक्सीजन की जरूरत होती है किसी भी चीज को जलने के लिए, तो यहाँ पे आपने एक ग्लास वाला एक्सपेरिमेंट किया होगा जिसमें मोमबत्ती जलती रहती है, ग्लास रख देते थोड़ी देर में मोमबत्ती बुझ जाती है। क्यों? क्योंकि ग्लास के अंदर जितनी भी ऑक्सीजन रहती है जब तक वो प्रेजेंट रहती है, ऑक्सीजन क्या होती है, ऑक्सीजन किसी भी चीज को जलने में सहायता प्रदान करती है। तो ग्लास के अंदर जितनी भी ऑक्सीजन है जब तक वो मोमबत्ती जलेगी फिर बुझ जाएगी। बस यही कॉन्सेप्ट आप समझ सकते हैं कि vacuum bomb का भी है। चलिए देखते हैं। देखिए आपने क्या देखा होगा कि जो सैटेलाइट जाते हैं अंतरिक्ष में, उसके अंदर हम क्या करते हैं, फ्यूल और ऑक्सीडाइजर दो चीज का प्रयोग करते हैं। हमारी अर्थ पे तो क्या रहता है, एटमॉस्फेयर में ऑक्सीजन अवेलेबल रहती है, लेकिन अंतरिक्ष में ऑक्सीजन नहीं है। तो किसी भी चीज को जलाने के लिए वहां पे ऑक्सीडाइजर की जरूरत पड़ती है। तो अपन जब सैटेलाइट को भेजते हैं तो उसमें दो चीजें रहती है, एक तो ईंधन रहती है, जो ईंधन रहता है जो जलता है, और दूसरा ऑक्सीडाइजर रहता है जो उसको जलाने में मदद करता है। बात समझ में आ रही है? तो ऐसा ही vacuum bomb का कॉन्सेप्ट है। नॉर्मल अगर बम देखेंगे तो नॉर्मल बम में क्या रहता है, सिर्फ बारूद रहेगा और ऑक्सीडाइजर रहेगा। जैसे कि जैसे कि अपन सैटेलाइट लॉन्च करते हैं कि नहीं, वैसे ऑक्सीडाइजर उसमें क्या रहता है, ऑक्सीडाइजर रहता है और ईंधन रहता है। ऐसे ही नॉर्मल बम में देखें तो 25% बारूद रहता है, बाकी 75% जो रहता है ऑक्सीडाइजर रहता है। तो इन दोनों के मिक्सअप से वो ब्लास्ट होता है, ठीक है। लेकिन vacuum bomb ज्यादा खतरनाक क्यों हो जाता है, क्योंकि इसमें 100% पूरा का पूरा फ्यूल रहता है। इसको ब्लास्ट करने के लिए कोई ऑक्सीडाइजर की जरूरत नहीं है। ये क्या करता है, वातावरण से ऑक्सीजन जितनी भी रहती है उसको सक, सक कर लेता है और फिर ब्लास्ट करता है, जिसके कारण इसको vacuum bomb कहते हैं। अब मैं बताऊंगा इसका पूरा आपको कॉन्सेप्ट। तो इस तरह से ये बॉम्ब रहता है, यहाँ पे एक डिटोनेटर लगा हुआ है आप देख पा रहे हैं, और यहाँ पे मेन फ्यूल रहता है। अब इसकी जो वर्किंग होती है, यहाँ पे आप देख रहे हैं ये जो पार्ट है इसमें पैराशूट रहता है। तो जब इसको ऊपर से ड्रॉप किया जाता है तो पैराशूट खुल जाता है और एक सर्टेन हाइट पे इसका जो वर्किंग होता है दो स्टेज में चलता है। ध्यान से समझिएगा। पहली स्टेज में क्या होता है कि यहाँ पर जैसे ही डिटोनेटर डिटोनेट करता है, डिटोनेटर का मतलब एक स्पार्क जनरेट करने वाली चीज है ना, तो ये जैसे स्पार्क जनरेट करता है तो इसमें दो स्टेज में धमाका होता है। पहली स्टेज में धमाका होता है जिसके अंदर, अब यहाँ पे इसके अंदर फ्यूल क्या यूज किया जाता है वो बड़ा इंटरेस्टिंग है। तो यहाँ पे 100% इसके अंदर फ्यूल किया जाता है। जैसे कि आप मैं बोल रहा हूँ 60 टन है। तो सात टन का पूरा फ्यूल वहाँ पे यूज़ किया गया है। क्या यूज़ किया गया है? तो इसमें इथिलीन ऑक्साइड, ध्यान से सुनिएगा, इसमें ethylene oxide plus aluminium powder का यूज़ किया जाता है। एथिलीन ऑक्साइड और एल्यूमिनियम पाउडर के मिक्सचर का यूज़ किया जाता है, जो कि बहुत ही ज़्यादा एक्सप्लोजिव मटेरियल है। तो इसको क्या किया जाता है, बहुत ज़्यादा कंप्रेस करके इसके अंदर भर दिया जाता है। तो जब पहला ब्लास्ट होता है, दो स्टेज में ब्लास्ट होता है, तो जब पहला ब्लास्ट होता है तो क्या होता है, ज़मीन के कुछ ऊपर ऊंचाई पर यह पहला ब्लास्ट होता है, जिससे इसकी आउटर जो कवरिंग होती है वो फट जाती है बॉम्ब की, और जितना भी इथिलीन ऑक्साइड और एल्यूमिनियम पाउडर इसके अंदर भरा होता है कंप्रेस करके लिक्विड फॉर्म में, वो गैसियस फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता है और गैस का एक बहुत बड़ा सा आवरण यानी कि गोला बना लेता है। और जितना बड़ा एक टाइमिंग सेट रहता है, तो जिसमें जितना बड़ा ये गोला बना लेता है एक पर्टिकुलर रेंज के बाद में, तब इसमें दूसरा ब्लास्ट होता है। तो जब दूसरा ब्लास्ट होता है तो ये ग्रेनेड की तरह फटता है और जितना भी आवरण है उसके अंदर जो एक्सप्लोजिव मटेरियल फैला हुआ है उसको ये भड़का देता है। तो ये कंटिन्यूसली एक बहुत बड़ा सा आग के गोले में वो तब्दील हो जाती है चीज़। और जब इतनी बड़ी चीज़ जलती है आग के गोले में तब्दील हो जाती है, तो जितनी भी आसपास की वायु में वातावरण में ऑक्सीजन है वो सारी वो खींच लेती है, वहाँ पे अब्जॉर्ब कर लेती है। क्योंकि आपको पता है जलेगी कब कोई चीज़, जब ऑक्सीजन उसके साथ होगी। तो यह ऑक्सीडाइजर ये एटमॉस्फेयर से ले रहा है, तो पूरी ऑक्सीजन एटमॉस्फेयर की खींच लेता है और बहुत ही बड़ा इसमें ब्लास्ट होता है, धमाका होता है। इसके अलावा अगर vacuum bomb की मैं बात करूं तो इसका जो प्रयोग होता है ये पानी के अंदर नहीं किया जाता। मतलब कि देखिए परीक्षण के टाइम पे तो आप देखेंगे कि पानी में इससे ब्लास्ट किया हुआ था, पानी के ऊपर छोड़ा गया है, क्योंकि वहाँ पे लोग नहीं रहते, सिंपल सी बात है। जो ऐसे भी परीक्षण होते हैं वो समुद्र के आसपास ही होते हैं, ठीक है। आपने देखा होगा इंडिया में भी जितने परीक्षण होते हैं वो समुद्र के आसपास होते हैं, अंदर होते हैं। देखिए vacuum bomb की अगर बात की जाए इसके अलावा, तो इसके ज़्यादा जो घातक परिणाम होते हैं वो आप देखेंगे कि गुफाओं के आसपास, बंकर के आसपास, ऐसी जगह पे ज़्यादा घातक परिणाम होते हैं। या फिर आप देखें कोई आर्मी ट्रूप्स पे गिराया जाए, जाएगा खुली जगह में, तो वहाँ ज़्यादा घातक परिणाम होंगे। अगर आप इसको पानी के अंदर फोड़ेंगे तो इसका कोई ज़्यादा इंपैक्ट नहीं होगा, क्योंकि वातावरण से ऑक्सीजन लेता है। दूसरी बात, अगर इसको हाई एल्टीट्यूड पे जैसे पहाड़ों पे यूज़ करेंगे तो वहाँ पे भी इसका ज़्यादा इंपैक्ट नहीं होता, क्योंकि ऑक्सीजन की कमी होने के कारण वो उतनी ज़्यादा अच्छे से परफॉर्मेंस दे नहीं पाता, ठीक है। तो देखिए ये यहाँ पर भी सेम वर्किंग दिखाया गया है अलग अलग स्टेजेस में, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड और फोर्थ स्टेज इसकी दिखाई गई है vacuum bomb की। इसके अलावा अगर आप देखेंगे तो ये हमारा रशिया का जो है father of all बम यानी कि FOAB है, जो कि इतना भारी भरकम आपको दिखाई दे रहा है। वहीं ये अमेरिका का MOAB है, मदर ऑफ ऑल बम जिसे आप कह रहे हैं। तो ये दोनों का डायग्राम आप देख सकते हैं। इसके अलावा आप देखेंगे कि इसका मैन्युफैक्चरिंग पार्ट आप देख सकते हैं कि बनते हुए इस तरह से भी रहता है। तो अलग अलग टाइप के हो सकते हैं। मैंने आपको बताया बम की एक प्रजाति है कुल मिलाकर के, है ना, कन्वेंशनल बम से थोड़ा सा अलग है। तो मैं कामना करता हूँ कि जल्दी से जल्दी ये युद्ध थमे और फिर से शांति स्थापित हो। तो चलिए, आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर इंटरेस्टिंग लगा, इन्फॉर्मेटिव लगा है वीडियो, तो आप इसे लाइक कर सकते हैं। इसके अलावा अगर इसी तरह की इंटरेस्टिंग वीडियोस आप देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।